दोस्तों, आप ये देख रहे हैं खूबसूरत रंग बिरंगी अनेकों पतंग। जी हाँ, ये देखिए डोर, जिसे रील भी कहते हैं, जिसे चरखी भी कहते हैं। ये दोस्तों बसंत पंचमी की बड़ी धांसू तैयारी है। देख रहे हैं दोस्तों, बसंत पंचमी के दिन इन पतंगों का बहुत बड़ा उत्सव होता है। हजारों लाखों लोग इनको उड़ाते हैं। ये पतंगें ये पतंगें इंसान के जीवन में बहुत अहम भूमिका निभाती हैं। इनका हकीकत यह है कि बहुत ही पुराना इतिहास है। जी, इंसान की खुशी में पतंगों का एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। बल्कि आजकल तो पतंगों के बहुत बड़े-बड़े टूर्नामेंट भी होते हैं। जी हाँ, इसीलिए पतंगों का एक बहुत बड़ा बाजार है। व्यापारिक तौर पर भी इसका एक अपना ही मार्केट है, अपना ही बिजनेस है। लाखों लोगों के घर की रोजी रोटी इसी से चलती है। तो कहीं नन्हे मुन्ने हाथों को, खूबसूरत प्यारे प्यारे चेहरों को ये पतंग खुशी भी देती है। लेकिन हाँ दोस्तों, दूसरा पहलू ये है कि जिसकी पतंग कट जाती है, माय गॉड, वो बहुत दुखी हो जाता है। खैर, ये तो जीवन के दोनों पहलू हैं, कभी खुशी कभी गम। लेकिन इन पतंगों का क्या कहना है, ये सालों से हवा में आकाश से बातें करते हुए उड़ती चली आ रही हैं और उड़ती रहेंगी। बसंत पंचमी पर इनका उड़ना बहुत महत्वपूर्ण होता है और देखने के काबिल होता है, क्योंकि ये आसमान में लाखों लाख उड़ती हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं GANGE NEWS के लिए Haridwar से जतिन सक्सेना।